Hi everyone, welcome back to my channel, in this video I will be talking about best weekend gateaways from Kolkata Video start करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल So, let's get started Number 4, डिगा डिगा जाने का सबसे बेस्ट वे है बाइ ट्रेन हावडा से डिगा के लिए डेली मॉर्निंग में तामड लिपता एक्स्प्रेस चलती है जिससे आप सुबह के 10 बजे तक डिगा पहुँच जाओगे डिगा में एक Old डिगा बीच है और एक New डिगा बीच है आप अपना स्टे या तो Old डिगा बीच के पास ले सकते हो या फिर New डिगा बीच के पास ले सकते हो During my डिगा ट्रिप, I stayed at Signet in Sea View Hotel जो की New डिगा बीच के पास है This hotel is डिगा's first heated swimming pool hotel and I would highly recommend you considering this hotel for your डिगा ट्रिप During the day, you can explore New डिगा बीच क्योंकि New डिगा बीच में सारे water sports activities होते है And after that, during the evening, you can go and enjoy Old डिगा बीच लो बीचा, के लिगा खिवा बीच में सकते है तो न्यू डिगर बीच के बाद मैं आ गया हूँ ओल डिगर बीच और यूद रिकमेंड यू कि आप यहाँ इवनिंग के टाइम में आना क्योंकि इवनिंग में ओल डिगर पुरा लाइट से डेकृटिटिट होता है और अलसो मार्केट भी लगता है जहां से आप गिव्ट्स और सोविनियर्स ले सकते हो अगर आपको क्रावडेट बीचिस पसंद नहीं है तेन यू मस्ट विजिट मंदार्मनी मंदार्मनी डिगा से 20 किलोमेटर के डिस्टेंस पे है और इट विल टेक अराण 45 मिनेट तो गो फ्रम डिगा तो मंदार्मनी मंदार्मनी जाने के लिए आइवोड रिकमेंड यू तो गो बाय रोड क्योंकि डिगा से मंदार्मनी जाने का रास्ता is one of the best sea view routes बहुत लोग डिगा के बदले मंदार्मनी जाना प्रिफर करते हैं तो आभी मैं यहां से चेक आउट करके मंदार्मनी जा रहा हूँ मंदार्मनी में यू can choose to stay at one of the various resorts at मंदार्मनी.During my मंदार्मनी trip I stayed at Sere Bengal resort and till now this is one of my best stays मंदार्मनी में इवनिंग में you can go and enjoy it मंदार्मनी बीच तो अभी मैं आ गया हूँ मंदार्मनी सी बीच तो यह है Sere Bengal resort और इसके जस्ट सामने ही है यह मंदार्मनी सी बीच तो काफी अच्छे location पर है अपना resort जाने ये कैसी राते आई उसके सपने मेरे आखो को भागई बाते कुछ ऐसी वो कहके गई मेरे इंधर कनो में यू समागई मेरे अब इनको बना देदे बाहो में तेरे देल जगा अब मुझे बोलना है सारी वो जो बाते दिल में है तो मा के चाहिछी आरो बेशी की कोरे बुलबो बालो बाशी के अब खोलना है सारी वो जो राज दिल में है तो मारे खोटे मुझे की हशी आमी वड़ो बालो बाशी नेक्स्ट डे मॉर्निंग में यू के टेक दी सेम ट्रेन एन गो बैक टु हावडा डिगा एन मंदार्मनी के व्लोक्स का लिंक में डिस्किप्शन में दे दूंगा यू के गो एन वॉच इट आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो नमबर टू पूरी तो अगर आपको कॉलकता से पूरी जाना है तो आपके पास दो ट्रेन के आप्शन से पूरी में स्टेज का बहुत ऑप्शन है डिरिंग माइ पूरी ट्रिप आइट प्राइड अनन्या रिजॉर्ट इस्टेप का ही रूम है तो यह डिलक्स रूम है और इस रूम को मैंने दो दिन के लिए बुक किया है तो रूम काफी अच्छा है और काफी स्पेशेज भी है रूम यू कैन आजो कंसिडर इस होटेल फॉर यह पूरी ट्रिप पूरी में सबसे पहले यू कन गो एंड विजिट पूरी का क्लीनेस्ट बीच ब्लूफलैग बीच पूरी का सबसे क्लीनेस्ट बीच है यहां का टाइमिंग में 5.30 से लेके रात को 8 बज़े तक है यहां का एंट्रे टिकट का प्राइस 20 रूपीज है ब्लूफलैग बीच में आपको इस टाइप के चेर्ज भी मिलेंगे जहां से आप बहुत अच्छा सन्राइज और संसेट इंग्जॉय कर सकते हो बढ़ हां यह चार्जेबल है और चार्जेज आपके स्क्रीन पर आ रहे होंगे आप यहां पर मॉर्णिंग में या फिर इवनिंग में जाना हूँ नेक्स्ट डे को मॉर्णिंग में यू कन गो और विजिट दी वेरी फेमस जगना टेंपल जगना टेंपल के टाइमिंग मॉर्णिंग में फाइव एम से लेकर रात के नौ बजे तक है और यहां का कोई एंट्रिफी नहीं है और टेंपल में दर्शन करने में आपको इजिली टू आउर्ट लग जाएंगे क्योंकि वीकेंड्स हो या फिर वीकली जगना टेंपल में आपको हमेशा ही बहुती रस मिलेगा इसलिए I would recommend you कि अगर आपको रस अवाइड करना है तो आप अर्ली मॉर्णिंग बिपोर 9 अम आना या फिर इवनिंग में आपको 4 पिम आना और आप चाहो तो रात में भी जगना टेंपल आ सकते हो रात के 9 बजे तर टेंपल ओबन रहता है एड़ ये है जगनाठ टेंपल का प्रसाध ये अंडेडर रुपीस से स्टार्व होता है अंड़ आपको टेंपल के अंदर रहे नगे जाएगा अल्सो एवरी दे इवनिंग में 5 पेम के अराउंड यहां संध्या आरती होता है at the top position of temple and it is really a great experience to witness this. नमबर वन कुनार्क सो कुनार्क जाने के लिए आप पूड़ी बस्टन से बस ले सकते है and बस का फेर 40 रूपीज है and लगबख एक गंटे लगेंगे आपको पूड़ी से कुनार्क जाने में and also remember returning में कुनार्क से पूड़ी वापस आने के लिए last bus evening में 7 बजे है इसके बाद आपको कोई बस नहीं मिलेगा कुनार्क से पूड़ी आने के लिए and अगर आप बस से पूड़ी से कुनार्क जाते हो तो try करना right side में आप बैठो क्योंकि right side से आपको चंद्रभागा पीच भी दिखेगा कुनार्क सन टेंपल एक युनेस्को वर्ल्ड है टेट साइट है and इसका पिक्चर अपने 10 रुपीज के नोट पे भी है यहां का टाइमिंग मॉर्निंग में 6 एम से लेके रात के आड़ वजे तक है and यहां का एंट्री टिकट का प्राइस 40 रुपीज है also except Monday everyday evening में यहां पे light and sound show भी होता है and evening में 5.30 से आपको light and sound show के टिकट मिलेंगे and also remember इसके seats limited होते है and around 10-15 minutes में ही सारे टिकट सोल्ड आउट हो जाते है उसके लिए आपको अलग से टिकट लेना होगा जिसका प्राइस 50 रुपीज है and light and sound show के timings summers में and winters में different होते है and इसके information आपके screen पे आ रहे है तो वीडियो को pause करके देख लेना also अगर आपको कोनाक sun temple के architecture and history के बारे में जानना है तो I would recommend you कि आप इहां पे guide hire कर लेना guide के charges around 300 रुपीज है and they will explain you in detail about the temple 1010 से कितना वाद 3 गहां 113 गहां से यहां से यहां तो दिस्टाण से 4 गहां और यहां से यहां से यहां तो दिस्टाण से 5 गहां so po चाहाए एंग्रीजातों साथ साथ लो साड़दस बाराइ साड़ए के 3 चाष छे शुरोज का रूसने जबता कीचा, आसमें टाइम पता करता है, संदाइल गोलते हैं, अंटिकलत गोलते हैं. स स स कार्णा झार जज बता हैं, अंटिकलते हैं, शरी चाजू का बता हैं, ज. So that's all from this video, I hope this video will be helpful to you while planning your weekend gateways from Kolkata Video अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक दे वीडियो, शेर दे वीडियो अगर अपने अभीतर के इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल Thank you for watching this video and I will see you in my next video